Welcome to English Baba channel class seven English की पोएम नंबर टू है द रिबेल. आज हम करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, if someone doesn't wear a uniform to school, अगर कोई बच्चा स्कूल में यूनिफॉर्म पहन के ना आए, मतलब कैजुअल कपड़ों में आ जाए, जीन्स टी शर्ट में आ जाए, what do you think the teacher will say? आपको क्या लगता है? तो टीचर यूजुअली क्या करते हैं, उस बच्चे को डांट लगाते हैं कि भाई यूनिफॉर्म पहन के क्यों नहीं आए। तो आंसर कैसे लिखोगे? पूरा क्वेश्चन में से ही, if someone doesn't wear a uniform, if someone doesn't wear a uniform to school, ये जो मैंने अंडरलाइन किया है ये पूरा मैंने क्वेश्चन से ही कॉपी किया है, आपको अंडरलाइन नहीं करनी, बस आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। The teacher would scold him और हर। स्कॉल्ड का मतलब होता है चिल्ड्रन डांटना। जैसे ये टीचर क्या कर रहे हैं, इस बच्चे को डांट लगा रहे हैं कि भाई तुम यूनिफॉर्म पहन के क्यों नहीं आए हो, है ना, कैजुअल कपड़े क्यों, तो टीचर क्या करेंगे, उसको डांट लगाएंगे। When everyone wants a clear sky, what does the rebel want most? Clear का मतलब अगर हर कोई चाह रहा है कि बढ़िया सा मौसम हो जाए, थोड़ा बाहर घूमा जाए फिरा जाए, तो रिबेल क्या है, हमेशा उल्टा चाहता है, जो पूरी दुनिया चाहती है, जो सोसाइटी चाहती है, वो चाहेगा कि नहीं भाई बहुत तेज धूप निकल आए ताकि कोई मजे ना कर पाए। तो आंसर कैसे लिखोगे? देखो पू-, पूरा क्वेश्चन में से, when everyone wants a clear sky, when everyone wants a clear sky, the rebel wants the sun. तो रिबेल क्या चाहता है, देखो सब लोग चाह रहे थे क्लियर स्काई हो तो बाहर पिकनिक करने जाए, मजे करें। रिबेल चाहता है, रिबेल मतलब बागी, जो दूसरों से अलग सोचता है, उल्टा सोचता है, वो चाहता है कि सूरज देवता निकल आए। If the rebel has a dog for pet, what is everyone else likely to have? वो कह रहा है बार बार हर बात में ये बताया जा रहा है कि जो सोसाइटी करेगी रिबेल उसका उल्टा करेंगे, जो बागी लोग होते हैं। तो ये कह रहा है कि अगर रिबेल के पास डॉग होगा एज अ पेट, तो यानी कि दूसरे लोग क्या रखेंगे, दूसरे लोगों के पास होगा कैट। कहने का मतलब ये है कि अगर सारे लोग कैट ये कहेंगे कि हमें तो कैट चाहिए, कैट चाहिए, तो रिबेल कहेगा कि भैया मुझे तो डॉग चाहिए। तो आंसर कैसे लिखोगे? पूरा इसी में से, if the rebel has a dog for a pet, देख लो, if the rebel has a dog for a pet, everyone else is likely to have cats as pets. अगर रिबेल डॉग रखेगा तो दुनिया क्या रख रही होगी, दुनिया कैट रख रही होगी। देख रहे हो, इसके पास अकेले के पास डॉग है और दुनिया के पास क्या है, कैट है। Why is it to have rebels? अब ये कह रहा है सोसाइटी में अगर सारे ही लोग एक जैसे हो जाएंगे तो सोसाइटी में चेंज कहाँ से आएगा। तो ये कह रहा है रिबेल का होना क्यों जरूरी है। It is good to have rebel because, पूरा क्वेश्चन से ही, they teach us to accept and tolerate difference, क्योंकि वो ही हमें सिखाते हैं डिफरेंस, यानी कि अगर दुनिया, पूरी दुनिया एक रास्ते पे जा रही है, इस रास्ते पे जा रही है, तो वो अकेले इस रास्ते पे जाएंगे। वो ही हमें डिफरेंस चीजें करना, डिफरेंट चीजें करना सिखाते हैं और टॉलरेट करना सिखाते हैं।
Why is it not good to be a rebel oneself? लेकिन खुद रिबेल बन जाना क्यों ठीक नहीं है? ऐसा होता है कि दुनिया क्या करती है, जो रिबेल लोग होते हैं, जैसे सपोज करो सबके हेयर ब्लैक है, ब्लैक हेयर है, अब एक क्या करे अपने हेयर को रेड करवा ले, थोड़ा सा थोड़ा सा ग्रीन करवा ले, तो वो सबसे अलग लगेगा, है ना। तो उसकी चॉइसेस अलग होती है, तो लोग क्या करते हैं, उसको क्रिटिसाइज करते हैं, है ना, उसकी बुराई करते हैं। देखो, it is not good to be a rebel oneself, पूरा क्वेश्चन से उठाया, because the society never accepts a rebel, क्योंकि जो हमारा समाज है वो रिबेल लोगों को, जो कुछ अलग करने की सोचते हैं, उनको कभी एक्सेप्ट नहीं करती, and always criticise his behaviour, और हमेशा उनको क्रिटिसाइज करती है, उनकी बुराई करती है। गाइज अभी तक आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you guys. Would you like to be a rebel? If yes why, if not why? क्या आप एक रिबेल बनना चाहोगे? Yes, I would like to be a rebel because I want to change the norms of society. मैं रिबेल बनना चाहूंगा क्योंकि मैं सोसाइटी, जो समाज के जो तौर तरीके हैं उनको बदलना चाहता हूं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू, वो कह रहा है इन वर्ड्स के एंटोनिम बताओ। एंटोनिम मतलब विलोम शब्द। तो देखो लॉन्ग का विलोम शब्द क्या होगा चिल्ड्रन? शॉर्ट। लॉन्ग माने लंबा, शॉर्ट माने छोटा, ठीक है, याद रखना, मैं लास्ट में पूछूंगा। ग्रो मतलब उगाना, बढ़ना किसी चीज का साइज में। कट माने काट देना। क्वाइटनेस मतलब बिल्कुल शांत, चुपचाप। और डिस्टर्बेंस मतलब डिस्टर्ब करना, शोर मचाना। सोबर मतलब एकदम, मतलब ना बहुत, मतलब कोई फैशनेबल नहीं, कुछ नहीं, बस ठीक ठाक। और फैंटास्टिक मतलब बहुत ही जबरदस्त। लॉस्ट मतलब कोई खोई हुई चीज, फाउंड मतलब मिल जाना किसी चीज का जो खोई हुई। चिल्ड्रन अगर आपको इस चैप्टर के या किसी भी चैप्टर के क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक MCQ चाहिए तो हमारे MCQ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपको पता ही होगा, आपके टीचर ने भी बता दिया होगा कि NEP new education policy में चाहे आप CBSE board में पढ़ते हो या स्टेट बोर्ड में, MCQ questions भर भर के आएंगे। तो हमारे MCQ चैनल पे आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से one lakh thirty six thousand subscribers already हो गए हैं जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, और सिल्वर प्ले बटन भी मिल गया है। MCQ चैनल का लोगो इस तरह का है। MCQ चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जो भी बच्चे Instagram पे हैं मुझे फॉलो कर लीजिए, English Baba dot E B. MCQ channel और Instagram दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब ये कह रहा है find in the poem lines that match the following. हमें पोएम, देखो हमारे पास ये वाली पोएम थी, ठीक है, the rebel अगर आपने पढ़ी होगी तो ये पोएम के वर्ड्स हैं। अब ये कह रहा है कि जो वर्ड्स मैच होते हैं, जो लाइन मैच होती हैं इन चीजों से, वो लिख के बताओ। Read both one after one. जैसे The rebel refuses to cut his hair, यानी कि ये कह रहा है जब पूरी दुनिया छोटे बाल रख रही होगी तो रिबेल क्या कर रहे होंगे, बहुत बड़े लंबे लंबे बाल रख रहे होंगे। अब आप देखो पोएम में ये वाली बात कहाँ कही गई है, ये वाली लाइन देखो second, when everybody has short hair, जब सबके छोटे बाल होते हैं, the rebel lets his hair grow long, वो अपने बाल बढ़ने देते हैं, लंबे कटवाते नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर ये कह रहा है, ये बुक में से पोएम में से लिखो, the rebel lets his hair grow long. तो अब ये सारे क्वेश्चंस मैंने एक एक करके, the rebel refuses to cut his hair, इसका आंसर है the rebel lets his hair grow long. Question ये पूरा का पूरा पोएम से उठाया है। He says cats are better, वो क्या कहता है कि कैट्स बढ़िया हैं। तो इसकी लाइन कौन सी है देखो पोएम में, ए यहाँ पे देखो, the rebel expresses a preferences for cats, यानी कि जब पूरी दुनिया डॉग लवर होगी तो वो कहेगा कि मुझे तो कैट चाहिए। The rebel expresses a preferences for cats, he recommends dog, ठीक है। The rebel puts in a good word for dogs, लेकिन जब पूरी दुनिया कैट की बात कर रही होगी तो वो कहेगा नहीं मुझे तो डॉग पसंद है, उल्टा कहेगा। The rebel regrets the absence of the sun, जब पूरी दुनिया कहेगी कि मौसम बहुत बढ़िया हो रहा है, बहुत बढ़िया चलो, फिर वो चाहेगा कि सूरज निकल आए, गर्मी पड़े। He is unhappy because there is no sun. He is noisy on purpose, जब पूरी दुनिया चाहेगी क्वाइटनेस रहे, कोई शोर शराबा ना रहे, the rebel creates a disturbance, वो जानबूझ के शोर मचाएगा और डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगा। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूँगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। एंटोनिम मैंने बताया था विलोम शब्द, उल्टा। लॉन्ग का जो विलोम शब्द है वो क्या है? वो है बिग, बिग या लार्ज या शॉर्ट, ठीक है। आप चाहो तो अपने आंसर में कमेंट में ए बी एस सी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.